स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पर, जिसका नाम है T A G Tally account GST. दोस्तों, सरलता ही मेरे चैनल की विशेषता है। मैं जो भी टॉपिक लेता हूँ उस टॉपिक को जितना सरल हो सकता है उतना सरल करके और पूरी तरह से एक्सप्लेन भी करता हूं, जिससे कि सभी तरह के स्टूडेंट को आसानी से समझ में आ सके। तो यदि आप बेहद सरलता के साथ Tally Prime सॉफ्टवेयर में कार्य करना सीखना चाहते हैं, GST से रिलेटेड टॉपिक्स आसानी से क्लियर करना चाहते हैं, तो यूट्यूब पर मेरे चैनल पर जाकर इनसे रिलेटेड जो वीडियोस अपलोड है उनको देखकर सीख सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर आगे अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आज हम क्या सीखने जाएंगे, आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा। दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में दो Financial Year में एक साथ कार्य करना। दोस्तों यहां पर जब हम देख रहे हैं तो हमारी जो फर्म है रमन ट्रेडर्स है ना, तो Tally Prime सॉफ्टवेयर में रमन ट्रेडर्स जो हमारी फर्म है उसको मैंने ओपन कर रखा है और करंट पीरियड में आप देख रहे हैं यहाँ पर तो 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 यहाँ पर शो रहा है, यानी Financial Year 2022-23 यहाँ पर ओपन है और मैं एंट्री जो कर पाऊंगा वो Financial Year 2022-23 के अंतर्गत ही कर पाऊंगा। लेकिन मैं यदि ये चाहूं कि Financial Year 2021-22 और 2022-23 दोनों ही Financial Year में मैं एक साथ एंट्री कर पाऊं, एक साथ कार्य कर पाऊं, तो वह मैं किस तरह से करूंगा दोस्तों, है ना। तो दोस्तों यहां पर मैं एग्जांपल लूंगा परचेज वाउचर एंट्री का, यानी हमारी फर्म के अंतर्गत हमने जो परचेज की है उनके इनवॉइसेस हमारे सामने हैं और उनमें से कुछ इनवॉइसेस ऐसे हैं जो कि Financial Year 21-22 के अंतर्गत आते हैं और कुछ इनवॉइसेस ऐसे हैं जो कि Financial Year 2022-23 के अंतर्गत आते हैं। अब जो इनवॉइसेस हम एंट्री करने जाएंगे और उनकी डेट Financial Year 2022-23 के अंतर्गत आती है उसकी एंट्री तो मैं यहाँ पर कर पाऊंगा, लेकिन जो इनवॉइसेस हम एंट्री करने जा रहे हैं और जिनकी डेट Financial Year 2021-22 के अंतर्गत आती है उन डेटों में हम एंट्री नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हम चाहेंगे तो एक साथ दोनों ही Financial Year में एंट्री कर पाएंगे। कैसे करेंगे चलिए जानते हैं। एग्जाम्पल मैं लूंगा यहाँ पर परचेज वाउचर का, और उसी तरह से दोस्तों आप किसी भी वाउचर में एंट्री कर सकते हैं दो Financial Year के अंतर्गत, चाहे वो पेमेंट वाउचर हो, रिसिप्ट वाउचर हो, contra voucher, general voucher, debit note, credit note, कोई भी वाउचर हो, है ना, तो किसी वाउचर में आप एंट्री कर सकते हैं, यानी कोई भी कार्य कर सकते हैं दो Financial Year के अंतर्गत। अब यहाँ पर दोस्तों मुझे क्या करना है, जो परचेज इनवॉइसेस है हमारे पास वो दो Financial Year के हैं और मैं एक साथ दोनों ही Financial Year में कार्य करना चाहता हूं, तो यहां पर मैं क्या करूंगा, अल्ट के साथ F2 press करूंगा। जैसे ही दोस्तों मैंने अल्ट के साथ F2 press किया, हमारे सामने आ गया चेंज पीरियड, और यहां पर जब हम देख रहे हैं तो 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 का पीरियड है, और मैं यदि इसी पीरियड को रहने दूंगा तो Financial Year 2022-23 के अंतर्गत तो मैं कार्य कर पाऊंगा, लेकिन Financial Year 21-22 के अंतर्गत मैं कार्य नहीं कर पाऊंगा, वाउचर एंट्री नहीं कर पाऊंगा। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर दोनों Financial Year यहाँ पर सेलेक्ट कर दूंगा। तो इसके लिए मैं करूंगा यहाँ पर 1 4 2021 से लेकर और इकतीस तीन दो हज़ार तेईस, है ना। अब ये क्या हो गया कि 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2023 मैंने पीरियड कर लिया, तो इस पीरियड में Financial Year 2021-22 भी आ गया और Financial Year 2022-23 भी आ गया, यानी मैंने दोनों Financial Year का पीरियड यहाँ पर सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। जैसे ही दोस्तों मैंने ऐसा किया, अब देखिए इस जगह पर जब हम देख रहे हैं तो यहाँ पर करंट पीरियड के अंतर्गत अब यहाँ पर शो रहा है 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2023, यानी अब मैं 1 अप्रैल 2021 से लेकर और 31 मार्च 2023 के अंतर्गत आने वाली किसी भी डेट के अंदर मैं एंट्री कर पाऊंगा, है ना, क्योंकि दो Financial Year मैंने इस जगह पर सिलेक्ट कर दिए। तो जब भी आपको एक से अधिक Financial Year में एंट्री करनी है तो आप उतना पीरियड यहाँ पर सिलेक्ट कर लें, है ना। जैसे कि मैंने यहाँ पर दो Financial Year का पीरियड सिलेक्ट कर लिया। अब मैं दोस्तों यहाँ पर चलता हूँ वाउचर्स में। वाउचर्स को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस किया। दोस्तों हम आ गए वाउचर एंट्री में और F9 आप प्रेस करेंगे तो आप परचेज वाउचर में यहाँ पर आ जाएंगे, है ना। अब यहाँ पर सबसे पहले जो मैं एंट्री करने जा रहा हूँ वो एंट्री करता हूँ, तो मैंने सबसे पहले F2 press किया डेट के लिए, है ना। अब जो ये डेट है दोस्तों जिसमें कि मुझे एंट्री करनी है वो है 1 मार्च 2022। तो दोस्तों आपको ये विशेष ध्यान रखना है, जब भी आप दो Financial Year यहाँ पर ओपन किए हुए हैं तो आपको डेट पूरी डालनी है, यानी विद ईयर आपको डेट डालनी है। जैसे कि 1 मार्च 2022 में मुझे एंट्री करनी है तो मैं यहाँ पर 1-3 लिख के नहीं छोड़ सकता हूँ, मुझे 1-3-2022 यहाँ पर लिखनी होगी, है ना। तो मैंने 1-3-2-22 कर दिया, है ना, 1-3-22 कर दिया, यानी 1 मार्च 2022 यानी डेट भी डाली और साथ ही साथ उसमें मैंने उसका ईयर भी डाल दिया, यानी 1 मार्च 2022 में एंट्री करनी है तो मैंने वाउचर डेट किया 1 मार्च 2022 और एंटर प्रेस कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पर डेट होगी 1 मार्च 2022 जो कि आएगी Financial Year 21-22 के अंतर्गत, है ना। अब यहाँ पर जो परचेज का इनवॉइसेस है वो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, GST oblique इक्कीस बाईस oblique zero one double zero four, है ना। और यहाँ पर जो पार्टी है अजय ट्रेडर्स, तो अजय ट्रेडर्स से मैंने ये परचेज की है। पार्टीज अकाउंट में अजय ट्रेडर्स का मैंने लेजर लगाया। अमन स्टॉक आइटम है, 200 की क्वांटिटी में मैंने इनसे परचेज किया है और ये हमारी स्टेट के हैं तो इन्होंने CGST और SGST लगाकर दिया है, तो मैंने भी यहाँ पर CGST SGST लगाया और इस तरह से दोस्तों मैंने ये एंट्री कर ली, है ना। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो डेट है वो Financial Year 21-22 के अंतर्गत आ रही है और Financial Year 21-22 के अंतर्गत जो डेट आ रही है उसमें मैंने एंट्री कर ली और इसको दोस्तों एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है ना। अगली जो एंट्री है वो है 1 अप्रैल 2022 की और 1 अप्रैल 2022 जो आएगी वो आएगी Financial Year 2022-23 के अंतर्गत। तो मैंने F2 press किया, 1/4/2022 मैंने यहाँ पर कर दिया, पूरी डेट डाल दी, एंटर प्रेस किया, है ना। अब ये जो 1 अप्रैल 2022 है Financial Year 2022-23 के अंतर्गत आ रही है और इसमें भी मैं एंट्री कर पाऊंगा। और Financial Year 21-22 के अंतर्गत जो डेट आ रही है उसमें मैंने एंट्री अभी की ही है, यानी 1 मार्च 2022 में मैं एंट्री कर चुका हूँ, ठीक है ना।
अब यहाँ पर जो इनवॉइसेस नंबर है वो मैं डाल देता हूँ, वो है इनवॉइस नंबर बाईस तेईस ऑब्लिक ट्रिपल जीरो सिक्स, है ना, मैंने इस जगह डाल दिया, ठीक है ना। और यहाँ पर पार्टी है राघव ट्रेडर्स, तो मैंने यहाँ पर राघव ट्रेडर्स को ले लिया और अमन स्टॉक आइटम मैंने इनसे 400 की क्वांटिटी में परचेज किया, वो मैंने यहाँ पर डाल दिया। ये भी हमारी स्टेट के हैं, इन्होंने C G S T S G S T लगा कर दिया और मैंने भी C G S T S G S T लगाया और इस एंट्री को मैंने एक्सेप्ट कर लिया। तो दोस्तों देखा आपने कि दो एंट्री मैंने की, एक एंट्री की मैंने फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के अंतर्गत आने वाली डेट में और एक एंट्री मैंने की फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के अंतर्गत आने वाली डेट में। अगली एंट्री हम फिर से यहाँ पर करने जाते हैं, तो दो एंट्री हम कर चुके, तीसरी एंट्री करने जा रहे हैं दो चार दो हज़ार बाईस में। दो चार बाईस मैंने यहाँ पर डाल दिया जो कि फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के अंतर्गत आएगा। और यहाँ पर जो इनवॉइस नंबर है वो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ बाईस तेईस ऑब्लिक डबल जीरो वन नाइन, है ना। और ये मैंने इस तरह से किया और यहाँ पर राघव ट्रेडर्स डाल देता हूँ मैं, राघव ट्रेडर्स, है ना। और यहाँ पर अमन स्टॉक आइटम 500 की क्वांटिटी में मैंने परचेज किया, मैंने ये एंट्री की इस तरह से और ये एंट्री भी दोस्तों मैंने कर ली, है ना। ये फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के अंतर्गत की, तो एक एंट्री मैंने फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के अंतर्गत कर ली और दो एंट्री फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के अंतर्गत वाली डेट में कर ली। अब मैं एक एंट्री और करने जा रहा हूँ और वो एंट्री है यहाँ पर मान के चलता हूँ, एफ टू प्रेस कर देता हूँ, इकतीस तीन दो हज़ार बाईस एंटर प्रेस कर दिया। अब ये इकतीस मार्च 2022 से ये फाइनेंशियल ईयर 21-22 के अंतर्गत आएगी, है ना। तो यहाँ पर जो इनवॉइस नंबर है वो इनवॉइस नंबर मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, GST oblique इक्कीस बाईस oblique zero one two two five, ठीक है ना, ये मैंने डाल दिया। और यहाँ पर ले लेता हूँ मैं अजय ट्रेडर्स और इसको मैंने एक्सेप्ट कर लिया। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा मैंने चार एंट्री की, दो एंट्री जो अजय ट्रेडर्स की थी वो मैंने की फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस के अंतर्गत और राघव ट्रेडर्स की जो दो एंट्री थी वो मैंने की फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के अंतर्गत। यानी मैं फाइनेंशियल ईयर 21-22 में भी एंट्री कर पाया और फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में भी मैं एंट्री कर पाया। अब दोस्तों मैं यहाँ से आ जाता हूँ बाहर, है ना। इसके बाद अब यहाँ पर हम जाते हैं, अल्ट के साथ एफ टू प्रेस कर देते हैं और कर देते हैं एक चार दो हज़ार इक्कीस से लेकर इकतीस तीन दो हज़ार बाईस, है ना। अब ये मैंने कौन सा फाइनेंशियल ईयर कर दिया, करंट पीरियड में आ गया एक अप्रैल 2021 से लेकर और 31 मार्च 2022, है ना। अब इसके अंतर्गत हमने कौन सी एंट्री की थी, दो एंट्री की थी अजय ट्रेडर्स की, है ना। तो यहाँ से हम डी ए एल प्रेस करते हैं, अजय ट्रेडर्स के लेजर में आ जाते हैं और अजय ट्रेडर्स के लेजर में आकर जब हम देख रहे हैं यहाँ पर तो देखिए सबसे लास्ट में हम यहाँ पर जाएंगे एक मार्च में, ये एंट्री है एक मार्च 2022 में। तो ये फाइनेंशियल ईयर 21-22 के अंतर्गत हमको शो होने लगी जो कि हमने एंट्री की थी, है ना। दोनों फाइनेंशियल ईयर की एक साथ एंट्री की थी, उसमें जो एंट्री की थी तो फाइनेंशियल ईयर 21-22 की जो एंट्री थी वो फाइनेंशियल ईयर 21-22 में आ गई। इसके बाद इकतीस मार्च की हमने एंट्री की थी 1225 नंबर के इनवॉइस की, वो एंट्री भी यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 21-22 के अंतर्गत हमको देख दिख रही है इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस में, ठीक है ना।
अब मैं आता हूं यहाँ पर अल्ट के साथ F2 press कर देता हूं। अब कर देता हूं एक चार दो हज़ार बाईस से लेकर इकतीस तीन तेईस, है ना। अब ये जो करंट पीरियड यहाँ पर आ गया, अब ये आ गया फाइनेंशियल ईयर 2022-23 का पीरियड, 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023। और यहाँ पर दो एंट्री जो मैंने की थी, दोनों फाइनेंशियल ईयर में एक साथ एंट्री की थी, तो दो एंट्री मैंने फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के अंतर्गत की थी, वो थी राघव ट्रेडर्स की। तो हम यहाँ से DAL press करते हैं, राघव ट्रेडर्स के लेजर में जाते हैं, और जब राघव ट्रेडर्स के लेजर में आए और अल्ट के साथ F2 press करके पूरा पीरियड कर देते हैं, तो ये देखिए 1 अप्रैल 2022 में जो हमने 6 नंबर की जो एंट्री की थी वो देखिए यहाँ पर हमको शो हो रही है, ठीक है ना। इसके साथ ही साथ एक एंट्री हमने और की थी, वो इनवॉइस नंबर था 19 नंबर इनवॉइस, तो ये देखिए 19 नंबर का जो इनवॉइस है वो भी हमको यहाँ पर शो रहा है, है ना। तो फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में जो मैंने एंट्री की थी वो फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के अंतर्गत हमको शो होने लगी। जो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के अंतर्गत मैंने की थी वो फाइनेंशियल ईयर 21-22 में शो होने लगी। तो दोस्तों इस तरह से जब भी आपको जरूरत पड़े तो आप इस तरह से एंट्री कर सकते हैं, है ना। दो फाइनेंशियल ईयर में आप एक साथ किसी वाउचर में एंट्री कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं समझता हूं आज का टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।